नमस्कार, मैं दीपिका being mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज जो टिप मैं आपको बताने वाली हूँ ना, ऑलमोस्ट आपके बड़े ने आपको सजेस्ट कर दिया होगा कि आप ये इस्तेमाल कीजिए, पर आप ध्यान नहीं दे रही हैं। वो है कि आप जो है दूध का इस्तेमाल कीजिए, मतलब आप खुद गाय का दूध पीजिए। अगर आप गाय का दूध पीती हैं तो आपको जो है फॉलिक एसिड मिलता है, ओमेगा थ्री मिलता है और ज़रूरी पोषक तत्व मिलता है, जिससे कि आप जो है बहुत हेल्दी रहती हैं। आप हेल्दी रहेंगी तो आपका दूध भी जो है बहुत हेल्दी अपने बच्चे के लिए प्रोड्यूस करेंगी। अगर आपको दूध पीना अच्छा नहीं लग रहा है ना, तो आप जो है डेयरी प्रोडक्ट्स यूज़ कीजिए, जैसे कि आप घी खाइए, आप दही खाइए। दही का इस्तेमाल करने से पहले आप देख लीजिएगा कि आपके यहाँ का मौसम कैसा है। अगर ठंडी है तो दही मत खाइएगा, अगर ठंडी नहीं है तो दही ज़रूर खाइएगा। कोशिश कीजिएगा कि दही जो है आप डे के टाइम पे खाइए, नाइट को अवॉइड कीजिएगा। और साथ ही आप छाछ का भी इस्तेमाल कीजिएगा, तो दही छाछ का इस्तेमाल कर सकती हैं, आप बटर का इस्तेमाल कर सकती हैं, आप दूध से बनने वाली जो अलग अलग चीज़ें होती है, फॉर एग्जांपल चीज़ वगैरह का इस्तेमाल कर सकती हैं। तो इस तरह का जो डेयरी प्रोडक्ट्स होता है ना, वो खाइए। चाहे तो खोआ बना करके घर में खा लो, पनीर बना करके खा लो, मतलब जितनी चीज़ें आप जानती हैं ना दूध से बनता है, वो सब आप इस्तेमाल कर सकती हैं। तो इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा अपने दूध का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए। दूसरी चीज़ जिसे हम माएँ हमेशा अवॉइड करती हैं वो है बहुत सारा पानी पीना। आप जितना पानी पिएंगी बॉडी उतना जो है हाइड्रेट रहेगा, बॉडी हाइड्रेट रहेगा उतना अच्छा दूध प्रोड्यूस कर पाओगी। क्योंकि अच्छा दूध प्रोड्यूस करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपकी बॉडी के अंदर नमी मेंटेन रहे। जितना बॉडी कूल रहेगा ना, उतना अच्छा दूध आप बच्चे के लिए प्रोड्यूस करोगे। तो इसलिए ध्यान दीजिएगा कि दूध के साथ पानी भी ज़रूर पीजिएगा। दूध एटलीस्ट जो है आप अपने दिन में दो ग्लास पीजिए और पानी तो आप जितना पी सकती हैं उतना अच्छा रहेगा। I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिले। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने सारे फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। स्पेशली उनके साथ शेयर करना मत भूलिएगा जिनके घर पे अभी न्यूबॉर्न आने वाले हैं या आ चुके हैं। और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए, being mummy फैमिली का पार्ट बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन भी ऑन कर दीजिएगा।